नमस्कार, आप देख रहे हैं देश का number one Hindi news channel news eighteen India. आपके साथ मैं हूं सबीना तामंग देशमुख।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शिवानी पांडे। इसराइल Hamas की जंग लगातार चल रही है, एक महीना हो चुका है। इजरायली सेना की Gaza को दो हिस्सों में बांटने की तैयारी है।
और Gaza पर जारी बेतहाशा बमबारी में उसने ये देखना बंद कर दिया कि बॉम्ब कहीं आखिर कहां कहां गिर रहा है।
और अब यही वजह है कि Hamas के कमांडरों को मारने के लिए उसने रिफ्यूजी कैंप पर हमला किया।
बहुत सी जगह लोग समंदर का पानी इस्तेमाल करने के लिए मजबूर हो गए हैं। एक तरफ Gaza बमबारी से दहल रहा है तो दूसरी तरफ मानवीय संकट इतना गहरा गया है कि खाने पीने की जबरदस्त किल्लत हो गई है। लोगों के पास समंदर के खारे पानी के अलावा कोई विकल्प नहीं बचा है।
جينا نغسل الاولاد هنا في مية البحر، وبناخذ المية تاعت البحر وبكسروا منها وبيشربوا منها.
एक महीने की बमबारी और युद्ध के बीच Gaza कितना बदल गया है, ये समझने के लिए यहां की तबाही और तस्वीरें तो रोज आ रही हैं। इजरायल Gaza में इतना ज्यादा बमबारी कर चुका है कि उसकी तुलना हिरोशिमा जैसे दो एटम बम से की जा रही है। Gaza में अब तक दस हजार से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं। इनमें चार हजार से ज्यादा बच्चे हैं। हर घंटे Gaza पर चालीस से ज्यादा बम गिराए जा रहे हैं। हर घंटे पंद्रह लोगों की मौत हो रही है। इसमें छह बच्चे शामिल हैं। इजरायल की सेना अब उत्तरी Gaza को काटने के बाद हर गली में घूम रही है। उसका टारगेट साफ है, वो Hamas के हर ठिकानों को तबाह करना चाहती है। इजरायल के निशाने पर Hamas की सुरंग है, साथ में वो ठिकाने हैं जिनका इस्तेमाल Hamas हमला करने के लिए करता रहा है। इजरायल का दावा है कि वो उत्तरी Gaza में Hamas के चार सौ पचास ठिकानों को पूरी तरह तबाह कर चुका है।
Gaza के उत्तरी सीमा पर Idf की तरफ से हमला जारी है। न्यूज एटीन india की टीम भी Gaza बॉर्डर पे मौजूद है। ये देखिए, अभी एक बार फिर लाइटनिंग की गई है और जो Gaza से खबरें आ रही हैं, सबसे इंटेंस हमला Idf की तरफ से किया गया है। हवाई हमला भी किया जा रहा है, जमीन से हमला किया जा रहा है।
पहले Hamas ने कई वीडियो जारी किए और बताया कि कैसे उसके एंटी टैंक दस्ते इजरायल के टैंकों और बख्तरबंद गाड़ियों को टारगेट कर रहे हैं, कैसे वो कुछ हजार रुपए में तैयार किए गए रॉकेट से इजरायल के करोड़ों के टैंक को टीन का कनस्तर साबित कर रहा है।
ऐसे ही हमलों को काबू में करने के लिए इजरायल ने बड़ा गेम तैयार कर लिया है। नेतनयाहू और उनके कमांडर किसी भी तरह Gaza पर पूरी तरह कब्जा करना चाहते हैं। यही वजह है कि अभी इजरायल ने Gaza को आधा काट कर रख दिया है। बीच में उत्तरी Gaza है और वहां लाखों की आबादी के बीच अब इजरायल Hamas को हंड्रेड परसेंट साफ करना चाहता है। अब इजरायल ने वीडियो जारी करके बताया है कि उत्तरी Gaza अब पूरी तरह से उनके कब्जे में है और Hamas के दिन बस अब गिने चुने रह गए हैं। इजरायल की फौज अब Hamas को पूरी तरह खल्लास करने के लिए Gaza में उतर चुकी है। एक महीने पुराने हो चुके इस युद्ध में बहुत ज्यादा खून खराबा हुआ है। सात अक्टूबर को Hamas के हमले से ऐसी शुरुआत हुई कि अब तक Gaza में इजरायल के हमले में सात गुना ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं। सात अक्टूबर को हुए हमले में इजरायल के करीब डेढ़ हजार लोग मारे गए। उसके बाद से अब तक Gaza में बमबारी से दस हजार लोगों की जान जा चुकी है, जबकि फिलिस्तीन के एक और हिस्से वेस्ट बैंक में एक सौ पैंतालीस लोगों की मौत हो चुकी है। इन सबके बीच इजरायल के रक्षा मंत्री का दावा है कि Hamas की बड़ी हार शुरू हो चुकी है। अभी तक इजरायल ने Hamas के बारह कमांडर मार गिराए हैं और अब उसकी लिस्ट में अगला नाम सिनवार का है, जिसे इजरायल सात अक्टूबर को हुए हमले का मास्टरमाइंड मानता है। वैसे अब नया प्रेशर एक बार फिर lebanon बॉर्डर पर बनना शुरू हो गया है। Lebanon बॉर्डर यानी नया फ्रंट, नया फ्रंट यानी युद्ध का फैलता दायरा, और बड़े दायरे का मतलब है कि यह लड़ाई वर्ल्ड वॉर में भी किसी वक्त तब्दील हो सकती है।